हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सभी? आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Rohit फार्मा में। तो फ्रेंड, आज हम बात करेंगे सिट्राजिन टैबलेट के बारे में। इसे कौन सी कंपनी द्वारा बनाया जाता है, इसके क्या क्या यूजेस हैं, इसके क्या साइड इफ़ेक्ट हैं और इस टैबलेट को किन परिस्थितियों में नहीं लेना चाहिए, तो उन सभी को बारे में मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो फ्रेंड चलिए तो चलते हैं वीडियो की ओर। आए वीडियो की ओर। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, press the bell icon. Friend आज हम बात करेंगे cetirizine tablet, cetirizine hydrochloride ten M G. तो फ्रेंड इसे कौन सी कंपनी द्वारा बनाया जाता है, तो मैं आज आपको बताऊंगा इसे किस किस कंपनी द्वारा बनाया जाता है। फ्रेंड आज हम बात करेंगे ओकामेट, इसे सिप्ला कंपनी द्वारा बनाया जाता है। सेटजाइन टैबलेट, इसे जीएस की कंपनी द्वारा बनाया जाता है। एलरिट टैबलेट, इसे सिप्ला कंपनी द्वारा बनाया जाता है। और सिट्रीजेट टैबलेट, इसे सन फार्मा द्वारा बनाया जाता है। और सी जेड थ्री, इसे लुपिन कंपनी द्वारा बनाया जाता है। तो ये कभी कंपनी इस सिट्राजिन टैबलेट को बनाती है। इसके उपयोग में बताऊंगा। इसे एलर्जी कंडीशन में लिया जाता है, जैसे कि किसी भी पेशेंट को नाक से पानी आना, नाक लाल होना, आंखों में आंसू आना, तो उस टाइम पे इस टैबलेट का उपयोग कर सकते हैं। तो सेकंड अर्टिकेरिया, यानी कि त्वचा पर बार बार ईचिंग होना या त्वचा पर बार बार खुजली होना या बॉडी के अंदर कोई भी स्किन प्रॉब्लम ऐसे छोटे छोटे दाने होना, तो उस टाइम पे सिट्राजिन टैबलेट को ले सकते हैं। और इंसेक्ट इंसेक्ट यानी किसी भी पेशेंट को किसी छोटे कीड़े ने काट लिया हो, जैसे कि मक्खी, मधुमक्खी, तो उस टाइम पे पेशेंट के शरीर पे सूजन या ईचिंग वगैरह होती है, तो उस टाइम पर आप इस टैबलेट को ले सकते हैं। तो और एक और उपयोग है सिजेरियन एलर्जी, जैसे कि मौसम के साथ मौसम परिवर्तन होता है तो cold cough and cold season के टाइम पर इस टैबलेट को भी ले सकते हैं। एलर्जी कंडीशन पे जैसे किसी भी पेशेंट को सर्दी जुकाम वगैरह टाइप का लग रहा है तो उस टाइम पे आप इस टैबलेट को ले सकते हैं। तो ये इसके उपयोग हो गए। अब हम बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। इसके साइड इफ़ेक्ट क्या है, तो मैं आज आपको इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताऊंगा। इसके साइड इफ़ेक्ट ये है जैसे कि डिजीनेस होना, बॉडी के अंदर थकान होना, नींद आना और डीजे वो बॉडी के अंदर थकान होना, नींद आना, डिजीनेस, तो ये इसके कॉमन से साइड इफ़ेक्ट है। जैसे और पेट में दर्द होना, स्टमच पेन होना, तो ये सारे से इसके कॉमन से साइड इफ़ेक्ट है। और इस टैबलेट को किन परिस्थितियों में नहीं लेना चाहिए, तो मैं आज आपको बताऊंगा।
इस टैबलेट को किन परिस्थितियों में नहीं लेना चाहिए, जैसे कि हम इस टैबलेट को लेने के बाद कौन-कौन से काम नहीं कर सकते और किस स्थिति में इस टैबलेट को नहीं लेना। इस टैबलेट को बस या किसी भी वाहन या बाइक को ड्राइव कर रहा हो या किसी भी वाहन को चला रहा हो तो इस टैबलेट को नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इस टैबलेट को लेने से बॉडी के अंदर वो सुस्ती टाइप की आ जाती है, थकान या नींद टाइप की महसूस होती है, तो इस टैबलेट को उस समय नहीं लेना चाहिए। और इस टैबलेट को किसी प्रेगनेंसी या ब्रेस्ट फीडिंग के टाइम पे इस टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। और यदि आप लेते हो तो डॉक्टर की आज्ञा के अनुसार इस टैबलेट को ले सकते हो। और ये तो होगा इसके, इस किस परिस्थितियों में इस टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। अब हम बात करेंगे इस टैबलेट के डोजेस के बारे में। यह टैबलेट सिट्राजिन हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट यह टेन मिलीग्राम में पाई जाती है और फाइव मिलीग्राम में पाई जाती है। तो टेन मिलीग्राम में आप एडल्ट को दे सकते हैं। एडल्ट को इस टैबलेट का उपयोग ज़्यादातर रात में किया जाता है, क्योंकि इसको लेने से बॉडी के अंदर सुस्ती या थकान या नींद टाइप की आती है, तो इस टैबलेट को आप रात में लेने के साथ आप रात में ले सकते हो। और इसको बच्चों का डोज ये फाइव मिलीग्राम में ये टैबलेट आती है, तो आप ये बच्चों को फाइव मिलीग्राम टैबलेट दे सकते हो। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।